जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज का जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है वो हम लोग देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रहेगा उसको हम लोग जल्दी जल्दी कवर करेंगे, ठीक है। तो आज का मोटिवेशनल कोट है, जितना बड़ा संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। जितना बड़ा संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। विवेकानंद जी का स्टेटमेंट है ये। अब सोचिए जितना बड़ा आप संघर्ष करिएगा जीत उतनी ही बड़ी सफलता मिलेगी आपको, ठीक है। इसे संघर्ष से घबराना नहीं है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, वो मेंटलिटी के साथ आपको लड़ते रहना है, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? India's first sloth bear rescue centre, sloth bear rescue centre कहाँ पे, कौन सा स्टेट में लोकेटेड है ये? ये है कर्नाटका में है। कर्नाटका में ये वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट, वर्ल्ड का कहाँ पे? बनेरघट्टा नेशनल पार्क में। बनेरघट्टा नोट करिए, बनेरघट्टा, बनेरघट्टा नेशनल पार्क में ये खुला है, था 2005 में ये खुला था, 2005 में खुला था। अभी इसका एटीन्थ, अभी रिसेंटली इसका एटीन्थ एनिवर्सरी मनाया गया है, तो अठारहवां साल है ये। और ये वर्ल्ड का second largest sloth bear rescue centre है। बेयर का मतलब क्या होता है? भालू, ठीक है, भालू। तब कर्नाटका की बात आई है, कर्नाटका की बात है तो कर्नाटका के बारे में जान जाते हैं। यहाँ के सीएम कौन है? सिद्धारमैया। डे-, डिप्टी सीएम कौन है? डी के शिव कुमार, डी के शिव कुमार जी हैं डिप्टी सीएम। यहाँ के जो हैं गवर्नर कौन है? गवर्नर कौन है भैया? तो थावरचंद गहलोत। कौन है? थावरचंद, थावरचंद गहलोत, गहलोत, अशोक गहलोत मत मारिएगा, थावरचंद गहलोत हैं यहाँ के सीएम हैं। और भी कुछ नेशनल पार्क हैं यहाँ पे, एक तो बनेरघट्टा नेशनल पार्क जहाँ पे ये first sloth bear rescue centre खुला है। और भी national park, tiger reserve national park है यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे Nagarhole, Nagarhole, Nagarhole tiger reserve है, नगरहोल टाइगर रिजर्व है, नग, नगरहोल टाइगर रिजर्व है यहाँ पे। दूसरा है Bandipur, Bandipur national park, Bandipur national park है यहाँ पे। और फिर है अंसी, अंसी क्या है? Anshi national park, Anshi national park. तो इतने सारे फैक्ट कर्नाटका से रिलेटेड आपको मिलते हैं। कर्नाटका की राजधानी कहाँ है? बैंगलोर। कर्नाटक की राजधानी कहाँ है? बैंगलोर। ये देखिए स्लोथ बेयर का मैंने फोटो लिया है, कितना अच्छा है यहाँ पे, आराम से मस्ती से आलसी टाइप से एकदम घूम रहे हैं आराम से बनेरघट्टा नेशनल पार्क में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। India, India formalise MOU, MOU अभी साइन किया है सेमीकंडक्टर्स के लिए कौन से ब्लॉक के साथ? ये यूरोपियन यूनियन के साथ साइन किया है। सेमीकंडक्टर क्या होता है? इसका यूज जो होता है कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स में, ये सब में आ, इसका यूज होता है। तो उसी से रिलेटेड जो है एक एमओयू साइन किया गया है। अब यूरोपियन यूनियन की बात आई है तो यूरोपियन यूनियन की स्थापना कब हुई थी? यूरोपियन यूनियन की स्थापना कब हुई थी जल्दी से बताइए। वन नवंबर, वन नवंबर, फर्स्ट नवंबर 1993 को इसकी स्थापना हुई थी। और हेडक्वार्टर कहाँ पे ये? हेडक्वार्टर है ब्रसेल्स। ब्रसेल्स किसकी राजधानी है? बेल्जियम की, बेल्जियम, ठीक है, ब्रसेल्स इसकी हेडक्वार्टर है। और इसके टोटल मेंबर्स हैं 27 टोटल मेंबर्स हैं इसमें। इसमें मेंबर्स कित-, मेंबर्स कितने हैं? 27 टोटल मेंबर्स हैं, ठीक है। तो ये इतने सारे फैक्ट इस क्वेश्चन से हमें मिलते हैं आपको, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं सिर्फ जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जो आपका आने की पूरी संभावना है, जिससे आपका स्कोर बढ़ सके, बस मैं, मैं वही क्वेश्चन लूँगा, बाकी क्वेश्चन पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, वेस्टेज ऑफ टाइम है। National Gopal Ratna award, national Gopal Ratna award आ, अभी कौन से मिनिस्ट्री से एसोसिएटेड है, कौन से मिनिस्ट्री से एसोसिएटेड है, जल्दी से बताइए आप। ये है ministry of fishery and animal and dairy ministry, इससे ये रिलेटेड है। ये बेसिकली है क्या, तो ये बेसिकली है क्या, ये जल-, जल्दी क्या होता है, इसका एम क्या है कि इस अवार्ड का, कि इसको प्रमोट करना, मोटिवेट करना इंडिविजुअल फार्मर्स को कि वो जो है रेयरिंग में, एनिमल के, आ, रेयरिंग में और मिल्क प्रोड्यूसर कंपनीज वगैरह को प्रमोट करना कि इस क्षेत्र में आप आएँ और कंट्रीब्यूट करें, डेयरी सेक्टर में आएँ, डेयरी फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाएं और इस सेक्टर में आप कंट्रीब्यूट करें बेसिकली फिशरी सेक्टर में, ठीक है। नेशनल मिल्क डे सेलिब्रेशन जो अभी 26 नवंबर को हुआ था, 26 नवंबर को डॉ-, डॉक्टर वर्गीज कुरियन जो फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन इन्हों कहा, इन्हों कहा जाता है, उनके, अ, बर्थडे अनुसार हम लोग मनाते हैं, तो उसी दिन ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो नेशनल गोपाल रत्न अवार्ड, ठीक है, किससे रिलेटेड है ये? Ministry of fishery and animal husbandry से एंड डेयरी से, ठीक है। और ये, आ, ये मिनिस्टर कौन है? यूनियन मिनिस्टर ऑफ फिशरी कौन है अभी? परसोत्तम, परसोत्तम रूपाला, पुरुषोत्तम रूपाला जी हैं, ये हैं आपके यूनियन मिनिस्टर, ठीक है। तो इतने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मिलते हैं इस क्वेश्चन से। अभी नेक्स्ट फिक्की प्रेसिडेंट कौन होंगे 2023-24 के लिए? तो ये होंगे अनीश शाह, अनीश शाह जी होंगे फिक्की के प्रेसिडेंट। ये बेसिकली अभी महिंद्रा ग्रुप के M D and C O हैं, महिंद्रा ग्रुप के जो हैं, महिंद्रा ग्रुप के जो हैं वह एम डी और सी ओ अभी हैं, ठीक है। तो यही होंगे फिक्की के नेक्स्ट चेयरमैन। अभी ये किसको सक्सीड करेंगे? अभी करंट जो प्रेसिडेंट है हमारे सु-, सुब्राकांत पांडा, सुब्राकांत पांडा जी हैं, इनको ये सुपरसीड करेंगे, इनको ये सुपरसीड करेंगे, ठीक है। अब फिक्की के बात आइए, फिक्की के बात है तभी आप फिक्की का फुल फॉर्म पहले बता दीजिए। Federation F for federation chamber, federation Indian chamber of commerce and industry, federation of Indian chamber, federation of Indian chamber of commerce and industry, ये फिक्की का फुल फॉर्म हो गया। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1927 में, 1927 में, याद रखिएगा आज़ादी के पहले का है ये, 1927 में। और इसके हेडक्वार्टर है हमारा न्यू दिल्ली में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में, ठीक है। तो इतने सारे फैक्ट आपको फिक्की से रिलेटेड याद, याद रखना। अनीश शाह नए चेयरमैन, नए प्रेसिडेंट, अगले प्रेसिडेंट होंगे, यही है नए, नए प्रेसिडेंट हमारे फिक्की के। देखिए फोटो, मुस्कुरा रहे हैं, बहुत खुशी की बात तो है ही भाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, which state has been declared at twenty fifth November as no non veg day, मतलब मीट नहीं खाना है, मीटले मीटलेस डे। इसको ट्वेंटी फिफ्थ November को ऑलरेडी जो है वह हम लोग मनाते हैं इंटरनेशनल मीटलेस डे, ठीक है। तो ये अभी कौन सा स्टेट गवर्नमेंट घोषित किया है अपने बेस पे, स्टेट पे बेस पे? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने, ने इसको घोषित किया है नो नॉन वेज डे। ये one twenty one forty fourth birth anniversary थी साधु, साधु नोट कर लिया इसको, था, साधु थानवर दास, साधु थानवर दास लीला राम वसवानी, ठीक है। इनके बर्थ एनिवर्सरी पे साधु थन थनवर दास लीला राम वसवानी, वसवानी जी के बर्थ एनिवर्सरी जो था उसी, उन्हीं के बर्थ एनिवर्सरी पे ये डे डी, डी, ये डिक्लेयर किया गया उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश की बात है ये भैया, तो इसकी राजधानी कहाँ पे है? लखनऊ। लखनऊ कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? गोमती रिवर के किनारे बसा हुआ है। गोमती रिवर कहाँ से निकलती है? गोमत ताल, जिसको फुलर लेक भी कहते थे, ठीक है। यहाँ से ये निकलती है, लखनऊ में के उसके किनारे ही बसा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे एक ही नेशनल पार्क है, वह दुधवा नेशनल पार्क। कौन सा पार्क है? दुधवा, दुधवा नेशनल पार्क लखीमपुर खीरी में है, लखीमपुर खीरी में। और लखीमपुर खीरी ही लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है यूपी का, एरिया वाइज जो है लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट जो है कौन सा है? यह है लखीमपुर खीरी। कुशीनगर में ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी बना है, फर्स्ट इंडिया का ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी। और अभी जैसे रिसेंटली मान लीजिए हमीरपुर में वाटर यूनिवर्सिटी, फर्स्ट जो है वाटर यूनिवर्सिटी बना है, फर्स्ट जो है वाटर यूनिवर्सिटी यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। इसका बॉर्डर जो है यूपी का, यूपी पीछे का रिलेटेड जो भी एग्जाम्स आएंगे इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपको कवर करना होगा। जैसे नेपाल के बॉर्डर का टच करता है, इधर बिहार, इधर एमपी, इधर राजस्थान, इधर आ, क्या कहते हैं हरियाणा, दिल्ली, इससे बॉर्डर इसका टच करता है। यहाँ के सीएम कौन है? यहाँ के सीएम है योगी आदित्यनाथ। गवर्नर कौन है? गवर्नर कौन है यहाँ पे? आनंदीबेन पटेल। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं, ठीक है। तो इतने सारे फैक्ट जो हैं हमको इस क्वेश्चन से हमें मिलते हैं, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन क्लियर है, ये सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम पॉइंट से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बस इतना कवर करिए काफ़ी है। तो आज के इतने सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs थे, फिर हम लोग मिलेंगे कल। बाय बाय, अपना ख्याल करिए, thank you.